वैसे तो आपने बहुत सारे टाइप्स के आलू की रेसिपीज़ ट्राई की होंगी। आज आप ट्राई करिए ये डिफरेंट स्टाइल आलू कचालू। अब हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक लोहे की कढ़ाई में सरसों का तेल ऐड करेंगे और इसमें राई दाना ऐड करेंगे। आप इसे किसी भी तेल में बना सकते हैं और इसी के साथ ही हम जीरा या मेथी ऐड करेंगे। हम इसमें मेथी और जीरा ऐड कर रहे हैं। आप चाहें तो जो मार्केट में पंचफोरन मिलता है, आप इसमें वो ऐड कर सकते हो। फ्राई होने के बाद बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इसमें लहसुन ऐड करेंगे। जो सूखे वाले लहसुन होते हैं, उसके छिलके को छील के बारीक कट करके ऐड कर दें और इसे हल्का सा फ्राई कर लें। जब ये हल्का फ्राई होने लगे, तब इसमें करी लीव्स ऐड करेंगे। इससे आलू का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। आप इसे ज़रूर ऐड करो। एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लें। मिक्स करके हम इसे लगभग एक से दो मिनट तक फ्राई करेंगे। हम इसे तब तक फ्राई करेंगे जब तक करी लीव्स क्रिस्पी ना हो जाए। जब हमें लगे कि ये क्रिस्पी होने लगा है तो हरे लहसुन के हरे पार्ट्स और वाइट पार्ट्स दोनों कट करके ऐड कर दें। विंटर्स में ये बहुत ही ईजिली मार्केट में मिलता है। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें और इसे भी हल्का सा भून लें। इस समय फ्लेम को हाई रखें। हाई फ्लेम पे ये बहुत जल्दी से फ्राई हो जाता है, ये देखिए। अब इसका कलर हल्का चेंज होने लगा है और इसे लगातार चलाते रहें। कलर चेंज होने के बाद अब इसमें हम हरी मटर ऐड करेंगे। अगर आप इसे विंटर्स में बना रहे हो तो हरी मटर ज़रूर ऐड करें और इसे अगर आप समर में बना रहे हैं तो बिना मटर के भी ये बहुत टेस्टी होता है। आप चाहें तो पीनट्स भी ऐड कर सकते हो हरी मटर के प्लेस पे। मटर ऐड करके हल्का सा भुने, अब इसमें हल्दी पाउडर ऐड करें। हल्दी पाउडर के साथ ही अब इसमें गरम मसाला और बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। हम गरम मसाला बिल्कुल थोड़ा सा ही ले रहे हैं। इसी के साथ ही अब इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे और हम सॉल्ट ऐड करेंगे। सॉल्ट अब अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही ऐड करें। इसी के साथ ही हाफ़ टी स्पून अमचूर पाउडर ऐड करेंगे। आलू में अमचूर पाउडर ऐड करने से ये बहुत टेस्टी लगता है। अमचूर पाउडर जिसे हम मैंगो पाउडर बोलते हैं। अच्छी तरह से मिक्स कर लें 20 सेकंड तक फ्राई करें। 20 सेकंड में ही मसाले अच्छी तरह से भुन जाते हैं। हमने इसमें ताज़े वाले हरी मटर लिए हैं। आप चाहें तो फ्रोज़न पीस भी ले सकते हैं, फ्रोज़न मटर। फ्राई होने के बाद उबले हुए आलू ऐड करेंगे। आलू के ऐसे हाफ़ हाफ़ पीसेस ऐड करें और हमने छोटे वाले आलू को हाफ़ कर लिया है और जो बड़े आलू है उसको चार पीसेस में कट कर लिया है। एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लें और इसे तब तक मिक्स करें जब तक आलू का कलर बिल्कुल चेंज ना हो जाए। कलर चेंज होने के बाद आप चाहें तो इसको ढक के कुक कर सकते हैं। ये देखिए, इसका कलर चेंज हो गया है। अब हम इसे ढक देंगे मीडियम या हाई फ्लेम पे छः से सात मिनट तक फ्राई करेंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। लगभग छः से सात मिनट के बाद आलू का कलर चेंज हो जाएगा और इस पर एक क्रिस्पी सी लेयर आ जाएँगी। बीच बीच में चलाते रहने से पूरे आलू हल्के से ऊपर से क्रिस्पी हो जाते हैं। ऐसा टेक्सचर आने पे आलू बहुत टेस्टी लगते हैं। ऊपर से बारीक कटी हुई धनिया की पत्तियाँ ऐड करें, जिससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा।
इसे एक बार मिक्स कर लें स्पैचुला से। आप इसे किसी भी कढ़ाई में बना सकते हो जो आपके पास हो। लोहे की कढ़ाई में बने हुए आलू बहुत टेस्टी लगते हैं। मिक्स करने के बाद एक से दो मिनट तक ऐसे खुला कुक करें और फिर फ्लेम ऑफ कर दें और इसे गर्मा गर्म ब्रेकफास्ट में सर्व करें या फिर पूड़ी रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। हमारे विंटर्स स्पेशल आलू का चालू बनकर तैयार है। आप इसे ट्राई करें। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.